Very very good morning students of class 6th. Class 6 students, today I am going to give you video chapter number 7. Students, last week I was uploaded chapter number 6. So this week I am going to give you chapter number 7. तो चलिए हम लोग पाठ के चैप्टर नंबर सेवन पर चलते हैं। देखिए ये आपका संस्कृत सुधा है, ये आपका पाठ सेवन आ गया, सप्तमा पाठ है, सतवां पाठ। एतत् एते एतानि। अब आप यहाँ पर तीन शब्द देख रहे हैं, कौन कौन से शब्द हैं? एतत् एते एतानि। एतत् माने यह, एते माने ये दोनों, एतानि माने ये सब। ये तीनों शब्द बच्चों नपुंसकलिंग के लिए प्रयोग किया गया है। तो अब इसमें इसी का प्रयोग आपको दिखाया जाएगा। तीनों का मीनिंग यह है, लेकिन एतत् एक वचन के लिए आया है, एते द्विवचन के लिए आया है, एतान बहुवचन के लिए आया है, और तीनों ये नपुंसकलिंग का रूप है। तब चलिए अब हम पाठ को स्टार्ट करते हैं। एतत् किम, यह क्या है? एतत् फलम, यह फल है। एते के, ये क्या है? ये मतलब ये दोनों क्या हैं? एते पुस्तके, ये दोनों पुस्तक हैं। फिर आपका नेक्स्ट आ जाता है एतानि कानि, ये है एतानि पुस्तकानि, ये सब पुस्तक हैं। ठीक है, अब आप नेक्स्ट पे आइए। देखिए एतत् पतति, यह गिरता है। फलम पतति, फल गिरता है। एते पततः, ये दोनों गिरते हैं। पत्रे पततः, दो पत्ते गिरते हैं। एतत् किम अस्ति, यह क्या है? एतत् दूरभाष यंत्रम अस्ति, यह दूरभाष यंत्र है अर्थात टेलीफोन है। एतत् किम, यह क्या है? एतत् उद्यानम, यह उद्यान है। एते के स्तः, ये दोनों क्या हैं? ये दोनों क्या हैं? एते संगणक यंत्रे स्तः, ये दोनों कंप्यूटर हैं। एते के स्तः, ये दोनों क्या हैं? एते द्वारे स्तः, ये दोनों द्वार हैं। ठीक है, अब आपका इधर का आ गया। एतानि पतन्ति, ये सब गिरते हैं। कदली फलानि पतन्ति, केले गिरते हैं। एतानि कानि सन्ति, ये सब क्या हैं? एतानि चित्राणि सन्ति, ये सब चित्र हैं। एतानि कानि सन्ति, ये सब क्या हैं? एतानि व्यजनानि सन्ति, ये सब पंखे हैं। ये आपकी पाठ की हिंदी पूरी हो गई। अब हम लोग शब्दार्थ और एक्सरसाइज पे आते हैं। शब्दार्थ हमेशा की तरह आप टिपिकल वर्ड्स जो हैं आपके, उन्हें आप खाली अपनी कॉपी पर उतार कर लर्न करेंगे, बाकी सब आपको याद है। अधिकतर इसमें सब नेम और सेम मीनिंग वाले हैं। ठीक है, अब एक्सरसाइज देखते हैं। एक्सरसाइज में पहले रिक्त स्थानों की हमें पूर्ति करनी है, जिसमें हमें उचित पद का प्रयोग करना है। दो ऑप्शन दिए गए हैं, दोनों में से कौन सा उचित है वो हमको यहाँ पर फिल करना है बच्चों। तो देखिए, फलम एते और एतत् है, तो फलम एक वचन है, इसलिए जाहिर सी बात है कि इसमें हमें एक वचन का ही प्रयोग करना है, तो हम एतत् का प्रयोग करेंगे, ठीक है। फिर है पुस्तकान, एतान चूंकि बहुवचन है इसलिए पुस्तकान बहुवचन यहाँ आ गया। पत्रे पततः, पततः द्विवचन है और पत्रे भी द्विवचन है, इसलिए यहाँ पर पततः आया है। एतानि चित्राणि, चित्राणि बहुवचन है इसलिए ये एतानि यहाँ पे प्रयोग किया गया है। एते संगणक यंत्रे, तो यहाँ पर संगणक यंत्रे का प्रयोग किया गया है। ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अब आप नेक्स्ट पेज पर आइए। नेक्स्ट पेज पर देखिए क्या है, शुद्ध अशुद्ध वालिखत। यहाँ पे जो वाक्य हैं इनको हमें बताना है कि कौन सा शुद्ध है और कौन सा अशुद्ध है। तो चलिए देखिए, एतान एतत् फलम, तो ये तो शुद्ध है क्योंकि दोनों एक वचन है। एतान व्यजनम, ये अशुद्ध है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो व्यजनम है वो एक वचन है और एतान बहुवचन है, ठीक है, तो ये बच्चों अशुद्ध हो गया। एते पुस्तके, ये शुद्ध है क्योंकि इसमें दोनों द्विवचन आए हैं। एते पुस्तकान, ये भी अशुद्ध है क्योंकि एते तो द्विवचन है, पुस्तकान बहुवचन है। एतानि संगणक यंत्राणि, ये सही है क्योंकि दोनों बहुवचन आए हैं। एतत् दूरभाष यंत्रम, ये भी सही है, शुद्ध है क्योंकि इसमें भी दोनों एक वचन है। अब इसके नीचे आपका जो क्वेश्चन आता है थर्ड, इसमें हमको चित्र से मैच करना है। तो देखिए क्या है, एतत् फलम, कहाँ है फल, सबसे नीचे आप देखिए ये है। फिर है एते पुस्तके, ये दोनों पुस्तक है। एतत् दूरभाष यंत्रम, ये है दूरभाष यंत्रम। एतान व्यजनानि, ये है व्यजनानि। और फिर एते संगणक यंत्रम, ये दोनों संगणक यंत्र हैं। तो इस प्रकार आपका मैच भी हो गया। अब आप कहाँ पहुँचते हैं, नेक्स्ट पेज पे आ जाइए। नेक्स्ट पेज पर इस पे आपको उचित पद को उचित स्तंभ में लिखना है। तो इसमें बच्चे, बच्चों आप ऊपर चार्ट में देख रहे हैं, बॉक्स में बहुत सारे शब्द दिए गए हैं जिसमें एक वचन, द्विवचन और बहुवचन हमें अलग करना है। तो अभी हमने पहचान देख ली, जिसमें माँ लगा है वो एक वचन होगा, जिसमें एक ही मात्रा है वो द्विवचन होगा, जिसमें लास्ट में नी है वो बहुवचन होगा। तो हमें इनमें से सेलेक्ट करके इन तीनों कॉलम में लिख देना है। तो देखिए फर्स्ट में फलम उद्यानम पत्रम पुस्तकम दूरभाष यंत्रम, और द्विवचन में द्वारे चित्रे पत्रे पुस्तके संगणक यंत्रे। फिर बहुवचन में कदली फलानि चित्राणि पत्राणि पुस्तकानि व्यजनानि। ये आपका कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या है, आपको जो सेंटेंस एक वचन का दिया गया है उसका बहुवचन बनाना है। बहुत आसान है। एतत् फलम एतानि फलानि, एतत् व्यजनम एतानि व्यजनानि, एते पुस्तके एतानि पुस्तकानि, एतत् दूरभाषयन्त्रम् एतानि दूरभाषयन्त्राणि, एते सङ्गणकयन्त्रे एतानि सङ्गणकयन्त्राणि, एतत् उद्यानम् एतानि उद्यानानि। ठीक है, अब हम लोग इसको भी कर चुके हैं। अब हम लोग इस पाठ को इस वीडियो में देख के आप लोग अच्छे से पढ़ेंगे, समझेंगे और बार बार पढ़िए, सुनिए आप इसको बार बार देखकर पढ़ाई करिए अपनी और तैयारी करिए। अब आपका हाफ ईयरली आने का नंबर हो रहा है, अभी आपका यूटी हो चुका है बच्चों, तो अब आप हाफ ईयर हाफ ईयरली की जो आपके सिलेबस हैं, जो लेसन्स हैं, उनको तैयार करना शुरू कर दें। All the best, take care, thank you, thank you so much.